बड़ा ही आसान है बट कुछ लोग इस question को देखके ही डर रहे होंगे सोच रहोंगे सर यह तो बड़ा tough है रियल में तरीका tough होता है अगर आप खोड़ा ही अच्छे तरीके से करें तो कोई problem नहीं होती है कुछ बच्चे क्या करेंगे इस question को करने के लिए यहां पे इनका नीचे LCM लेना शुरू कर देंगे लासा लेना शुरू कर देंगे जो कि बहुत ही गलत है आंसर तो आ सकता है आपका but competition के point of view से आप बहुत time taken कर लेंगे बहुत time ले लेंगे जब कम time में आपको ज्यादा questions करने होते हैं तो इसके लिए आप क्या करेंगे कि आपको यहां पर देख लीजिए आप सिमिलर आपको लग रहा है देखिए काफी सिमिलर है conjugate multiply करेंगे जब इसमें आप तो यह आ जाएगा या इसमें करेंगे तो यह आ जाएगे अच्छा जब उपर multiply कर लेंगे तो यह finally कितना आएगा sin x into 1 minus cos x नीचे क्या आ जाएगा 1 minus cos square x जो होता है sin square x इन दोनों का multiply करेंगे तो 1 minus cos square x आएगा ना 1 minus cos square x होता है sin square x square से sin x cancel तो finally कितना आएगा 1 minus cos x upon sin x 1 minus cos x upon sin x आगया अच्छा जहां भी आपको sin x upon 1 plus cos x देखे आप 1 minus cos x upon sin x रख सकते हो क्योंकि इसके result से यह आ रहा है तो जब आप यहाँ पे यह value रखेंगे तो यह इससे यह cancel out हो जाएगा यह plus का यह minus का क्योंकि यह दोनों आपस में equal है इसलिए यह दोनों cancel हो सकते है इसलिए अब आपके पास में question में sit भी है और यह बचा है ठीकि इसके लिए आप क्या करेंगे उपर cos square x है यह हो जाएगा 1 minus sin square x और 1 minus sin square x होता है 1 plus sin x into 1 minus sin x 1 plus sin x into 1 minus sin x कुछ आपको समझ में आ रहा होगा I hope नीचे आप देख रहे होंगे 1 minus sin x पहले से जो की cancel out हो सकता है 1 minus sin x से 1 minus sin x cancel और finally यहाँ पर sin x है ठीक है अब देखिए जो आप बचा है भही एजटीज लिख लीजिए 1 plus sin x minus sin x तो finally इससे यह cancel out यह plus का यह minus का तो finally कितना है आप 1 देखिए कितना easy question है कुछ ही steps में यह solve हो गया answer आप 1 और आप टेक बड़ ट्राइ किजिएगा LASA लेकर LCM लेकर आपको पता चल जाएगा आप 2-3 page में एक minimum एक page तो लग जाएगा आपको आप solve करते रहेंगे फिर भी calculation mistake हो सकती otherwise solve नहीं होगा वो भी सकता है कुछ बच्च होगा जो बच्चे calculation में अच्छ होंगे हमका हो सकता easily